Welcome to super car India. स्वागत है आप सभी का कार और बाइक की बिल्कुल ही नई दुनिया में। दुनिया में इलेक्ट्रिक कारों का क्रेज इतना बढ़ चुका है कि हर कोई कंपनी फ्यूचरिस्टिक्स और कमाल की कारें बनाने में लगी हुई है। यही वजह है कि इस सेगमेंट में कई वाहन निर्माता कंपनियां अपनी एक से बढ़कर एक इलेक्ट्रिक कारों को ग्लोबली पेश कर रही है। पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों के बीच लोगों का झुकाव इलेक्ट्रिक वाहनों की ओर हुआ है। लोग इलेक्ट्रिक बाइक और इलेक्ट्रिक कार खरीदने के बारे में सोचने लगे हैं। गाइस, अभी तक तो इलेक्ट्रिक कारों के लिए पूरे चार्जिंग स्टेशन भी नहीं बने हैं, लेकिन कंपनी ऐसी ऐसी कारें लॉन्च करने की तैयारी में है जो न कभी देखी होगी और ना ही आपने इसके बारे में कोई बात सुनी होगी। दोस्तों, कुछ सालों से चीन जापान ऐसी ऐसी इलेक्ट्रिक कारें बनाकर दुनिया को चौंका दिया था, लेकिन अब चीन और जापान को चौंकाने के लिए एक इंडियन कंपनी लश ने एक ऐसी मोबिलिटी कार बनाई है जो सिर्फ इलेक्ट्रिक से चलती है। इस कार का फ्यूचर भी काफी कमाल का है। तो चलिए दोस्तों, लश में क्या नए फीचर्स दिए गए हैं आइए देख लेते हैं। लश इलेक्ट्रिक कार में 48 वोल्ट्स एंड 100 amps की लिथियम आयन बैटरी पैक दिया गया है। कंपनी ने अपनी लिथियम आयन बैटरी को high end integrated battery management system BMS के साथ डिजाइन किया गया है। Lush L1 पहला स्मार्ट अर्बन मोबिलिटी व्हीकल है जो कि लश मोटर द्वारा डिजाइन किया गया है। इस कार में आगे 2 हेडलैम्प्स दिए गए हैं जो काफी कमाल के लग रहे हैं, जो इस मोबिलिटी को और भी अट्रैक्टिव बनाते हैं। दोस्तों, खास बात यह है कि इस कार में जो हेडलैम्प दिए गए हैं वो डिजिटल स्क्रीन की तरह है, जहां आपको ऊपर साइड इंडिकेटर और पार्किंग मोड डिजिटल डिस्प्ले में दिखाई देते हैं, जो काफी कमाल का है। कार के फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन भी दिया गया है। दोस्तों, इस कार को आप मोबाइल ऐप की मदद से इस कार के डोर को ओपन और क्लोज भी कर सकते हो। जैसे ही आप ओपन डोर बटन दबाएंगे तो इसके डोर्स ऊपर की तरह खुलेंगे, लाइक कुछ लैम्बोर्गिनी की तरह। गाइस, इस कार को आप सिर्फ 1 घंटे में चार्ज करने के साथ 120 किलोमीटर तक नॉन स्टॉप राइड ले सकते हो। दोस्तों, लश कार को कम वेट और काफी ताकत के साथ कंपोजिट किया गया है। सीटिंग कैपेसिटी की बात करें तो इस कार में सिर्फ 2 ही लोग सफर कर सकते हैं और इसकी सीट काफी कंफर्टेबल दी गई है। गाइस, ये कार सिर्फ सिटी के लिए डिजाइन की गई है। लश कार को 1 घंटे की चार्जिंग से 120 किलोमीटर तक नॉन स्टॉप राइड ले सकते हो। लश इलेक्ट्रिक मोबिलिटी के रियर साइड में थोड़ा बूट स्पेस भी दिया गया है, जहां आप अपनी ऑफिशियली वर्क के लिए फाइल भी रख सकते हो। इस कार को आप छोटी सी जगह में आसानी से पार्क कर सकते हो। दोस्तों, एक इलेक्ट्रिक कार है इसलिए ना तो ये आवाज करती है और ना ही पोल्यूशन। पावर और स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इस कार में 48 वोल्ट्स एंड 100 amps की लिथियम आयन बैटरी पैक दिया गया है। लश इलेक्ट्रिक कार आपके हाथों के फिंगर से स्टार्ट होती है, यानी यह बायोमेट्रिक स्टार्ट मोबिलिटी व्हीकल है। दोस्तों, इस कार में 7 इंच का टच स्क्रीन डैशबोर्ड भी दिया गया है। और खास फीचर्स की बात करें तो इस मोबिलिटी में डिजिटल स्पीडोमीटर भी दिया गया है। इसके साथ इस मोबिलिटी में GPS navigation system होने की वजह से आप अपनी ट्रिप की जानकारी शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा रिमाइंडर सेटअप कर सकते हैं और इमरजेंसी पुश बटन के साथ नियर चार्जिंग स्टेशन की जानकारी भी ले सकते हैं।
तो दोस्तों ये थी लश की तरफ से आने वाली upcoming electric mobility vehicle. Video पसंद है तो लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारी चैनल सुपर कार इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। Take care, bye.